तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं ब्लॉक एलिमेंट की और inline elements की। तो HTML में जो एलिमेंट्स होते हैं मेनली दो प्रकार के होते हैं। अगर डिस्प्ले वैल्यू के हिसाब से देखा जाए तो दो प्रकार के होते हैं, एक तो ब्लॉक टाइप के एलिमेंट्स और दूसरा इनलाइन टाइप के एलिमेंट्स। तो ब्लॉक टाइप के जो एलिमेंट होते हैं, ब्लॉक लेवल जो एलिमेंट्स होते हैं वो कौन कौन से हैं, तो जैसे कि पैराग्राफ एलिमेंट हो गया, डीआईवी एलिमेंट हो गया, तो इस टाइप के जो एग्जाम्पल होते हैं। यहाँ पर और भी दिए हुए हैं, एड्रेस हो गया, डिव हो गया, फुटर हो गया, मेन हो गया, नैब हो गया, टेबल हो गया, ये सारे जो हैं ब्लॉक टाइप के एलिमेंट्स हैं। उसी तरीके से जो इनलाइन टाइप के एलिमेंट्स होते हैं उसमें स्पैन हो गया और एंकर टैग हो गया, बी आर टैग हो गया, button, abbreviation, acronym, B, bold वाला और स्पैन, टाइम, स्मॉल, ये सब जो होते हैं inline elements होते हैं। तो इन दोनों में अंतर क्या होता है, देखिए सबसे मेन अंतर ये है, दोनों में मेन अंतर ये है कि जैसे कि आपको ये पैराग्राफ एलिमेंट दिख रहा होगा और ये ग्रीन बॉर्डर आपको इस साइड से इस साइड दिख रहा होगा, लेफ्ट से राइट तक। तो ये जो इस टाइप के जो block elements होते हैं वो पूरा पूरा एक ब्लॉक के रूप में दिखाई देते हैं। मतलब ये है कि इनके अंदर पैराग्राफ एलिमेंट के अंदर जो कंटेंट है उस कंटेंट के अलावा भी वो लेफ़्ट से राइट तक का पूरा एरिया कवर कर लेते हैं। तो ये ब्लॉक बनाते हैं। तो कंटेंट थोड़ा ही रहेगा, मतलब मान लीजिए इतना कंटेंट है, ठीक है, लेकिन इसका जो एरिया है देखिए यहाँ तक है, तो ये एक ब्लॉक है। उसी तरीके से जो डी होता है इसमें भी कंटेंट थोड़ा सा ही रहेगा मान लीजिए, लेकिन इसका जो एरिया है एक्स्ट्रा स्पेस कवर करते हुए लेफ़्ट टू राइट आपको दिख रहा होगा। जैसे ये डिप में ग्रीन बॉर्डर इधर से लेफ़्ट से राइट तक दिख रहा है पूरा, ठीक है। तो ये ब्लॉक टाइप के एलिमेंट्स होते हैं और इनकी विशेषता यही होती है कि ब्राउज़र जो होता है ऑटोमेटिकली ऐड सम स्पेस, जैसे कि मार्जिन। तो ब्राउज़र क्या करता है, ये जो ब्लॉक टाइप के एलिमेंट्स होते हैं इनमें जो बचा हुआ क्षेत्र है जिसके आगे कंटेंट नहीं लिखा है उसमें भी एक्स्ट्रा स्पेस ऐड करके उनको राइट तक एकदम बढ़ा देता है। मतलब लेफ़्ट से शुरू हुआ तो राइट तक पूरा बढ़ा देता है, ऐड कर देता है एक्स्ट्रा स्पेस, ताकि वो ब्लॉक की तरह दिखे। तो ये होते हैं ब्लॉक टाइप के एलिमेंट्स। और उसी तरीके से जो inline elements होते हैं उनमें जितना कंटेंट होता है वो एलिमेंट उतना ही स्पेस घेरते हैं, ठीक। तो ये होता है inline elements. इनका ब्लॉक नहीं बनता, यानी कि इधर से शुरू हुआ लेफ़्ट से राइट तक ब्लॉक, ऐसा ब्लॉक नहीं बनता इनका। इनका छोटा स्पेस होता है, जितना स्पेस, जितना अंदर का कंटेंट घेरता है स्पेस, उतना ही इस एलिमेंट का एरिया होता है, ठीक। तो ये होता है inline element.
और जो एक और जो मेन बात है वो ये है कि जो block elements होते हैं वो हमेशा नई लाइन से शुरुआत करते हैं, क्योंकि कोई भी block elements होगा तो वो तो पूरा एक एरिया कवर कर लेगा। जैसे पैराग्राफ एलिमेंट है तो एक पूरे की पूरी पैराग्राफ लाइन इधर से लेफ्ट से राइट तक की वो कवर कर लेगा, भले ही कंटेंट उसमें बहुत कम हो, राइट तक ना पहुंच रहा हो तब भी वो पूरा ब्लॉक बना देगा। तो हमेशा नई लाइन से block elements की शुरुआत होती है। वहीं जो inline elements होते हैं उनकी शुरुआत कहीं से भी हो सकती है, ठीक है। Does not start on new line, ये नई लाइन से शुरुआत नहीं करते हैं, जहाँ पे आप रख देंगे उसी जगह पर वो अपना स्पेस घेर लेते हैं उतना जितनी उसकी उस एलिमेंट की रिक्वायरमेंट होती है, उस एलिमेंट के कंटेंट की जितनी रिक्वायरमेंट होती है उतना स्पेस वो घेरते हैं। तो ये दोनों में अंतर होता है। और आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ये सब दिया हुआ है यहाँ पर। तो इस एग्जाम्पल को देखते हैं तब आपको समझ में आ जाएगा। तो ये देखिए, सबसे पहले आप देख रहे होंगे ये पैराग्राफ एलिमेंट है, ठीक। तो इसने क्या काम किया, यहाँ से लेकर यहाँ तक का एरिया कवर कर लिया, जबकि कंटेंट ज़रा सा ही है, लेकिन ये एक्स्ट्रा स्पेस ब्राउज़र इसमें ऐड कर देता है मार्जिन के रूप में, ठीक, क्योंकि ये ब्लॉक टाइप का एलिमेंट होता है। तो जो पैराग्राफ एलिमेंट होता है ब्लॉक टाइप का एलिमेंट होता है, इसलिए इसने यहाँ से लेके यहाँ तक का एरिया कवर कर लिया। उसी तरीके से जो डी होता है, जो कि बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, कंटेनर के रूप में काम करता है, तो ये भी जो होता है एक ब्लॉक टाइप का एलिमेंट होता है। तो आप देख रहे होंगे यहाँ से यहाँ तक ये हमारा डी है, ठीक। उसके बाद ये देखिए पैराग्राफ एलिमेंट, ठीक है, तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक पैराग्राफ एलिमेंट है। तो इसने भी क्या काम किया, जितना एरिया इसे कवर करना होता है वो तो कवर करता ही, बाद में एक्स्ट्रा स्पेस भी ये कवर कर लेता है। जैसे कि अगर थोड़ा सा इसको बड़ा करें तो देखिए एकदम लास्ट तक ये जा रहा है, पूरा एरिया कवर कर रहा है। और ये जो एक्स्ट्रा स्पेस यहाँ से यहाँ तक बचा हुआ ये भी इसी पैराग्राफ एलिमेंट का ही हिस्सा है, ठीक। तो ये होता है ब्लॉक टाइप के एलिमेंट्स। तो ये हमेशा नई लाइन से शुरुआत करते हैं, जैसे ये देखिए नई लाइन से, ये भी नई लाइन से है, ठीक है, और ये पैराग्राफ भी नई लाइन से शुरुआत हुआ है, ये है। तो ये ब्लॉक टाइप के एलिमेंट्स होते हैं, ब्लॉक लेवल के एलिमेंट्स। उसी तरीके से inline elements का एग्जांपल देख ले, इनको जितनी ज़रूरत पड़ती है उतना ही ये स्पेस घेरते हैं। जैसे कि देखिए पैराग्राफ एलिमेंट आपका यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, तो ये पैराग्राफ एलिमेंट है, ठीक है, यहाँ से लेके कहाँ तक होगा, यहाँ शुरुआत होगी और यहाँ पर, यानी कि ये जो आगे का स्पेस बचा हुआ ये भी उसके ब्लॉक में आ जाएगा, ठीक। लेकिन उसके अंदर देखिए स्पैन नाम का inline element है, inline element के बीच में डाला गया स्पैन के बाद, यानी स्पैन के बाद, तो देखिए बीच में ही ये चीज़ स्पैन एलिमेंट आ गया है। जितनी इसे रिक्वायरमेंट होती है तो उतना स्पेस ये घेरता है, उसके आगे से ही आपका जो पैराग्राफ एलिमेंट है उसकी स्टार्टिंग हो जाती है, मतलब जो बचा हुआ हिस्सा था उसी के आगे से आ गया। तो स्पैन एलिमेंट नई लाइन से नहीं शुरुआत करता है, उसको जहाँ रख देंगे, मतलब inline elements लाइन के बीच में होता है, जहाँ पे रख देंगे वहीं पर जितना स्पेस उसका कंटेंट घेरेगा, जैसे हेलो वर्ल्ड जितना स्पेस घेर रहा है उतनी स्पेस के लिए ये सफिशिएंट माना जाता है, उतना ही स्पेस घेरता है स्पैन एलिमेंट। तो देखिए ये जो इस एरिया है हेलो वर्ल्ड वाला, ये स्पैन एलिमेंट का हिस्सा एरिया है, इसने पूरा एरिया कवर नहीं किया, ये चीज़ होती है।
और यहीं पर अगर सपोज आप मान लीजिए पैराग्राफ कर देते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, ये जो कंटेंट है आपका पैराग्राफ एलिमेंट के अंतर्गत है, यानी कि ये जो है एक ब्लॉक टाइप का एलिमेंट होता है। एक पैराग्राफ के अंदर दूसरा पैराग्राफ आप इस्तेमाल करेंगे, इसकी क्या विशेषता होती है, ये न्यू लाइन से शुरुआत करता है। तो अब ये हेलो जो वर्ड लिखा हुआ है ये यहाँ से नहीं शुरुआत करेगा, नई लाइन से शुरुआत करेगा। देखिए इसको रन कराते हैं, देखिए हेलो वर्ल्ड क्या हो गया, नई लाइन से शुरुआत हो गई इसकी, ठीक है। और इसने पूरा एरिया भी कवर कर लिया, क्योंकि ये पैराग्राफ एलिमेंट क्या है, एक ब्लॉक टाइप का एलिमेंट होता है। वहीं अगर स्पैन था, जैसे रिवर्स करते हैं तो बाकी ये उसी जगह पे पहुंच जाता है, क्योंकि ये इन लाइन में इस्तेमाल किया जा सकता है, लाइन के बीच में इस्तेमाल किया किया जाता है। और ये जो होता है, जितनी रिक्वायरमेंट होती है इसके कंटेंट की, इनर HTML वाले कंटेंट की, यानी कि ये उतना स्पेस ये घेरता है। इसलिए स्पैन अधिकतर इस्तेमाल किया जाता है जब लाइन के बीच में हमें कोई कंटेंट देना होता है। इस तरीके से काम करता है। inline elements इसी टाइप के होते हैं, जैसे एंकर एलिमेंट हो गया, वो भी ऐसे ही काम करेगा, बीच में हम कहीं भी इसको ले आ सकते हैं, वो नई लाइन नहीं बनाता है, ठीक। और ये दूसरा जो आपका ये ब्लॉक टाइप का एलिमेंट है, पैराग्राफ दिए तो आपको दिख ही रहा है, पूरा ब्लॉक कवर कर रहा है, ठीक है। ये होते हैं इनलाइन और ब्लॉक टाइप के एलिमेंट्स। और ये सब दिया हुआ है यहाँ पर, जैसे नॉर्मली दूसरे एलिमेंट काम करते हैं वैसे डीआईवी में भी इसमें स्टाइल, क्लास, ये सब आईडी, ये सब एट्रीब्यूट होते हैं, कंटेनर की तरह काम करता है, ठीक है। तो ये सब होते हैं। इस एग्जाम्पल को भी आप समझ लीजिएगा, इसमें भी कुछ नहीं है। जैसे डीआईवी का स्टाइल, जैसे बैकग्राउंड क्या कर दिया है, ब्लैक कलर कर दिया है, और देखिए इसमें क्या किया है इसने, बैकग्राउंड कलर जो है ब्लैक कर दिया है और टेक्स्ट का कलर क्या कर दिया, वाइट कर दिया है, ठीक। पैडिंग ट्वेंटी पिक्सल कर दिया है। तो ये डीआईवी में ये चीज़ें स्टाइल एट्रीब्यूट के जरिए सी एस एस अप्लाई कर दी गई है, तो इस टाइप का दिख रहा है आपका, ठीक। और डी आई वी में जितने भी ब्लॉक टाइप के एलिमेंट है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, ये तीन ब्लॉक टाइप के एलिमेंट्स।